नमस्कार दोस्तों मैं मुनम्रता जुविदी मेरे किचन में आपको फिर से स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं काढ़ा कैसे बनाएंगे आईए हम आपको बताते हैं बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की आउशकता पड़ती है हम आपको बताते हैं आप यहां पर देख सकते हैं इस तरीके से आप ले लेंगे काली मिर्च मैंने 6 से 7 काली मिर्च ले लिया है आप यहां देख सकते हैं आजवाइन मैंने आधा चपह को बता सकते हैं इत만 दो पत्ये मैं चोड़ी चोड़ी कर लिया दाल चिन्नी मैंने ले लिया है यह आप देख सकते हैं यह दाल चिन्नी है जो कि मैंने इतने बड़ा टुकड़ा ले लिया है आप यहां पर देख सकते हैं चार से पांच लॉंग ले लिया है मैंने दो इलाइची हल्दी पाउडर आधा चमच तुलसी का पत्ता मैंने ले लि लिया है आप यहां पर देखेंगे कि मैंने गुड़ लिया है गुड़ आप अपने अनुसार डाल सकते हैं जितना मीठा पसंद करते हैं उसी साब से आप डाल सकते हैं इसे हम एक ग्लास पानी में बनाएंगे और यह काढ़ा बहुत ही फायदे मन्द होता है यह समय कोविट का दौर है तो आप डेली काढ़ा बना के पी सकते हैं अपने घरों में इस तरीकी से यहां पर देखेंगे हम अध्रक को थोड़ा कूट लेंगे इसमें डालके इलाजी को भी लॉंग को भी काली मिर्च तुल्जी का बत्ता इन सब चीजों को हम इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेंगे यह हमारा पेस्ट बन गया है आप देख सकते हैं अब हम पाने डाल देंगे पगने के लिए अब हम इसमें इन सारी चीजों को डाल देंगे ताकि इसमें अच्छे से पक जाए आप यहां पर देख सकते हैं कि सारी चीजों को मैंने इस तरीके से डाल दिया अब धीरे धीरे पानी के साथ पक जाएगा गुड़ भी हम डाल देंगे हल्दी को थोड़ा रुक के डालेंगे अब इन सब चीजों को पहले हम डाल दिये हैं यह पक जाएगा तो मैं हल्दी को डाल के फिर उसके बाद छान दूँगे काढ़ा हमारा पक गया है कलर भी देठी है पाने में चेंज हो गया है इस तरीके से आप इसे पका लेंगे और इसमें हल्दी डाल देंगे हल्दी को डाल के हम सिर्फ एक मिनट पकाएंगे बस अब हम काढ़े को छान लेंगे कप में आप यहां पर देख सकते हैं इस तरीके से हम काढ़े को छान लेंगे यह आप देखेंगे मैंने इसे आदा कप पकागे कर लिया है इस तरीके से आप काढ़ा बना सकते हैं हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो लाइक सस्क्राइब जरूर करें जो लोग हमारे वीडियो को सस्क्राइब कर दिये हैं वो लाइक करेंगे जो लोग नहीं किये हैं वो लाइक सस्क्राइब दोनों करेंगे दोस्तों बेल आइकन जरूर दबाएगे ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहें धन्यवाद